आप सभी लोगों को मेरे नमश्कार, ओमनीपद में हम ओम सायराम, असलाव आलेकुम स्रीकाल, मैं हूँ सुरभी आपकी सुरभी आगई हूँ, फिर से आपनों के लिए एक और पेका कार्ट रीडिंग लेकर और इस वेडिंग का जो टॉपिक आपने देखी लिए अगत हमने में टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि क्या कोई time movement आने वाला है आपकी लाइफ में? अगर ऐसा कुछ है, कोई time movement आने वाला है तो वो क्या है? और उसको कैसे हम face करें और किस तरीकी से उससे fight करें और ये जो time moment आ रहा है ये क्यों आ रहा है क्या सिखाने के लिए आ रहा है ये सब कुछ देखने की गोज़िश करेंगे और अगर कोई time moment नहीं आ रहा है तो क्या कुछ है आगे आपकी life में देखने की गोचिश करेंगे, इसके लिए मैंने तीन कार्ड्स आपके सामने रखे हैं, इनमें से एक आपको स्लेक्ट करना है, इंटुटिवली, कुछ देर के लिए इन कार्ड्स पर आप मेरिजेट करें, और देखें कि कौन सा कार्ड आपको अपनी तरफ अट्रेक्ट करता हुआ महसूस होता है, वही कार्ड आपने सेलेक्ट कर लेना है, और इसी की डीडिंग आपने देखनी है, अगर आपको लगता है कि आपके इंटुशन उतने अच्छे से काम नहीं करती है, तो आप चिट बना सकते हैं, 1,2,3 करके, और जिनको भी आप मानते हों, उनको प्र सेलेक्शन पर जा सकते हैं, बट मैं यही कहूंगी, कि बहतर होगा अपने इंटुशन को प्रयारीटी दें, मेरा काम है, मेरी ड्यूटी है, सभी की हेल्प करना, तो मैं सभी की हेल्प करने के लिए ग्रुप सेलेक्शन का अंप्शन रखती हूँ, लेकिन मैं वही कहूंग आपने इंटुशन को बहतर बनाएं, क्योंकि कई सारे साइंस आपको मिलेंगे, इस जर्नी में आगे बढ़ने के लिए, विक्ट्री पाने के लिए, जो कि आप अपने इंटुशन से ही समझ पाएंगे, अगर आप अपने इंटुशन पर काम नहीं करते हैं, तो बहुत मुश सवालों के जवाब आपको ना मिले, तो आपको Universe को इसके लिए भी थैंक्स कहना और खुश रहना है, Mother Universe आपके सवालों के जवाब सिफ तब देती हैं, जब आपके इंपॉर्टेंट हो, जब आपकी जर्नी में उसकी जरूरत हो, अगर अभी आपकी जर्नी में किसी भी पाना जरूरी नहीं है, तो आपको यहां से सवाल का जवाब नहीं मिलेगा, आपको खुश रहना है, gratitude फील करना है, वेट करना है, धायर रखना है, universe खुद आपको कोई ना कोई साइन देंगी, कुछ समय के बाद, जनरलेस्ट रीडिंग है, तो कोई भी इसको देख सकता है, टाइमलेस्ट रीडिंग है, आप कभी भी देख सकते हैं, और सबसे इंपोर्टन बात वो यह कि 709 टेरट फैमिली जो हमारी है, यहां पर धायर मौल जाती को लेकर कोई भी भेदपाऊ नहीं होता, तो आप किसी भ अभी लोगों के कमेंस का में रिप्लाइ करूँ, लेकिन अगर कभी छूट जाता है तो उसके लिए एक शमाचा होंगी, अब बात कर लेते हैं परसनल रीडिंग्स की, जो लोग यह कमेंट करते हैं कि परसनल रीडिंग्स आप कर रहे हो या फिर नहीं कर रही हूं, लेकिन आपको वेबसाइट से बुकिंग करनी होगी या फिर आप मेल कर सकते हो, जो डीटेल मैंने डेस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ पर जाकर उसी के जरीए आप मेरे से कनेक्ट हो सकते हो, ओके, अब यह रीडिंग्स करने से पहले मैं आपकी एनरजी क्लेंजिंग्स कर करता है , okay ? आपको हैडिक हो सकता है आपको थूड़ी बिचयाय नहीं हो सकती है तो आप इसको स्किफ कर सकते हैं पहले आप मैडिटेशन करें योगा करें अपने चक्रावद को बैलेंस करें जब वो बैलेंस्ड हो जाएंगे उसके बाद आप यह सak्ते हो, तो चली स्यूर कर सकते हैं master class, वहाँ पर मैं लोगों को सिखाती हूँ कि law of attraction किस तरीके से काम करता है, manifestation के techniques मैं share करती हूँ, switch words मैं share करती हूँ, white spells मैं share करती हूँ, और जितनी help कर सकती हूँ करने की कोशिश करती हूँ, किसी तरीके के doubts हैं, उनकी growth को लेका, और personal life and professional life में तो उनके doubts को clear करती हूँ, कई लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि हम manifest करते तो हैं, लेकिन manifestation हमारी पूरी नहीं होती, तो क्यों नहीं हो रही है, वो clarity मैं देती हूँ, तो आप चाहें तो आप भी इस master class का हिस्सा बन सकते हैं, join कर सकते हैं, आपको जो link है description में मिल जाएगी and of course जहाँ पर time stamp है, व अब मैं इस से आपकी energy cleansing करूंगी, तो अगर आप अपने रूम में हैं तो आप लेट सकते हैं, आखे बन करके, और relax हो सकते हैं, अगर आप किसी ऐसी जगह पर हैं, जहां पर आप लेट नहीं सकते, तो आप जहां पर हैं वही पर आखे बन करके इसको सुन सकते हैं, इस पर ध्यान लगाते हुए, ठीके, चलिए, बन करके बनाप लेट कर वहीं सकते हैं, जहां यहां पर आप में सकते हैं, इस पर आप हैं, यहां जहां कर दो कर दो पीस ओकी तो किसी के मन में ये सवाल है कि जब वो कोई काम करने जाते हैं कुछ नया करने के लिए जाते हैं तो वो बहती जादा nervous feel करते हैं तो उनके लिए message ये है कि बहतर होगा आप अपने root chakra पर काम करें अगर आप अपने root chakra पर काम करते हो तो ये जो आपका problem है ये पूरी तरीके से चला जाएगा नहीं जानती है किसके लिए होगा message लेकिन जिसके लिए भी होगा आप ट्राय कर सकते हैं तो जली शुरू करते हैं देखते हैं कि आज की reading में क्या आता है अगर आपकी लाइफ में कोई top moment आने वाला है तो वो क्या है कैसा है और उसको कैसे हम face कर सकते हैं कैसे इससे fight कर सकते हैं क्या कुछ करने की जरूरत पर सकती है तो चलिए देखते हैं क्या कर सकते हैं queen of swords, death and ये है आपके लिए tree of cups all right hangman justice, knight of swords and यहाँ पर है bottom of the deck the emperor all right और अब मैं देखूंगी आप लोगों के लिए major kana हाला कि यहाँ पर हैं आपके लिए major kana पर फिर भी मैं देखना चाहती हूं okay chariot bottom of the deck है और ये दिखते हैं क्या आया है फिर से है the hangman all right okay तो अगर मैं यहाँ पर explain ना भी करूं ना ये ना भी करूं ना कि tour moment आने वाला है या पर नहीं तब भी आपको पता ही है कि हाँ आने वाला है right क्योंकि cards ही ऐसे हैं मैंने आपको बताया है अगर आप readings देखते रहते हो तो नहीं देखते रहते हो तो हाँ आपकी life में एक बड़ा tour moment आने वाला है और बहुत कुछ है जो बिल्कुल बदल जाएगा जो खत्म होना है वो पूरी तरीके से खत्म और जो नया आना है कुछ नया शुरू होना है तो बिल्कुल नए सिरे से सब कुछ शुरू हो जाएगा और ये आप खुद करने वाले हैं guys जहां तक मैं आपको देख रही हूँ जहां तक मैं आपके energies को feel कर रही हूँ आप एक ऐसे इंसान हो जिसको सीरी बात करना पसंद है इतने straightforward कि कई बार आप लोगों को लोग अलग तरीके से judge कर देते होंगे जैसे कि आपको बोल दिया कि आप rude है आप emotional नहीं है आपको किसी का दर्द महसूस नहीं होता आपको कई बार अगर आपका जगड़ा होता होगा किसी से तो लोग आपको कह देते होंगे कि आप में तमीज ही नहीं है बात करने की आपको कुछ समझनी आता impulsive है इस तरीके कि कई बाते हो सकता है आपको सुनने को मिलती हो जो चुब जाता हो आपको ऐसा नहीं है कि आप में manners नहीं है आप नहीं समझते हैं सही क्या है गलत क्या है लेकिन जो बात करने का आपका तरीका है जो सीधा आप बात करते हो इतने straightforward हो इसकी वज़े से लोग आपको judge कर देते ह सच में समझ नहीं आता कि आप क्या हो सच में क्या हो आपकी बातों की विज़े से दिल आपका अच्छा है लेकिन उनको समझ नहीं आता कि आपका दिल अच्छा है उनको यही लगता है कि आप सेलफिश हो आप रूड हो आप सिफ अपनी बात मनवाना चाहते हो आप चाहते हो कि सभी आपके आगे पीछे भूमें इस तरीके से वो आपको चश्च कर देते हैं, समझ लेते हैं, ठीक है, तो ऐसी इस्तिती में, मैं एक्षली इसलिए बता रही हूँ, क्योंकि अगर आप ऐसे हो, इतना इस्ट्रेट फरवर्ड हो, और सच बोलने वाले, इतने इमानदार, इतने समझदार, तो आपका अटक कर रहना, जैसे कि यहाँ पर मुझे दिखाई देता है, कि आप कोई तो सिचुएशन है, जिसमें अटके हुए हो, यह हो सकता है, दो-तीन महीने से हो, या फिर दो-तीन सालों से, लेकिन यह जो दो-तीन महीने का जो टाइम है ना, वो भी आपके लिए बहुत है, क्योंकि आप, मैंने बताया ना, कि जैसा कि आपको देखकर मुझे लगा, जो एनरजी मुझे फील हुई, आप इतने समझदार हो, इतने समझदार हो, इंट्यूशन आपकी बहुत ही अच्छी है, ऐसे में अटक कर रहना, चाहे वो कुछ भी हो, को अब आप उनसे treatment ले रहे हैं, तो मुझे थोड़ा जीब लग रहा है, कि ऐसा क्या है, लेकिन हाँ, कोई बड़ा reason ही होगा, जिसके आप stuck हैं, क्योंकि आपकी personality ऐसी नहीं है, आपका soul type ऐसा नहीं है, कि आप अटक कर रहो, अगर आपको clarity नहीं मिलती है, सामने वाले से, ख clarity लोगे जरूर, ऐसी इस्तिति में, एक ऐसा इंसान अगर stuck है, तो बहुत बड़ी बात है, तो जरूर कोई बड़ा reason ही रहा होगा, जिसके चलते, आप इतने सालों तक stuck रहे हैं, कुछ तो है यहाँ पर, और ऐसा भी हो सकता है, कि clarity हो, जैसे कि अगर कोई connection ऐसा है, जैसे आप किसी ऐसे बंदे से deal कर रहे हैं, जिसकी life में already कोई है, तो हो सकता है, कि वहाँ पर कोई divorce का case चल रहा हो, या सामने वाले ने कहा हो, कि सब कुछ clear है, बस हम अलग हो जाएं, फिर जिसके साथ में वो है, उससे वो अलग हो जाएं, फिर आप दोनों का union हो जाएग क्योंकि आपको ये लगता है, कि आप इसको अच्छे से समझते हो, जानते हो, वैसे ही अगर आपके career को लेकर देख लें, तो हो सकता है, कोई project हो, जिसको लेकर आप सोच रहे हो, कि नहीं हो जाएगा, महनत करते हैं, ऐसा outcome मिलेगा, कुछ भी हो सकता है, है ना, या जैसे क मैंने कहा health को लेकर, आप किसी से treatment ले रहे हो, डॉक्टर पर आपको बहुत भरोसा है, आपको लगता है कि वो ठीक ही कर देगा, और इसलिए आप कहीं और ilash नहीं करवा रहे, कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको ये लगता है कहीं ना कहीं, कि अगर आप इस से मिले हो, या हमारा आमना सामना ही नहीं होता, अगर union नहीं होना होता, तो आमना सामना ही नहीं होता, या ये project में अगर मुझे फायदा नहीं होता, तो ये project मेरे सामने आता ही नहीं, ठीक है, इस तरीके की चीज़े हो सकते हैं, जिसको लेकर समझदारी सही सही आप वेट करते रहे, अगर clarity है और अगर clarity नहीं है तो हो सकता है clarity पाने के विज़े से आप इस्टक रहें लेकिन ऐसा है बट अब मैं आपको देख रही हूँ आगे फैसला लेते हुए आप खुद से ही action लेने वाले हो यानि कि जिस तरीके का आपका soul type है उस तरीके से अब आप काम करने वाले हो अभी तक जो आपने किया वो actually आप थे ही नहीं जिस तरीके से आपने वेट किया है आपने खुद को कुछ और ही बना लिया था जो आप सच में हो वो आप थे ही नहीं इस दोरान यह जो waiting period था ओके जैसे कि जिस element के आप हो उस element में जब कोई होता है तो जिस तरीके के काम कर वह अपने किये ही नहीं उस element को कहीं नगी आपने दबा दिया और दूसरा element अपने अंदर लेकर आए जैसे अगर आप fiery element के हो या हो सकता है air sign के हो ठीक है airy element हो सकता है तो उसको आपने water element में change किया कि धार रखते हैं wait करते हैं wait करते हैं प्यार से सब कुछ मिलता है ये सब कुछ हाला कि करना बहुत मुश्किल रहा लेकिन फिर भी आपने किया ये सोच कर कि नहीं जो होगा अच्छा होगा ये सोच कर बट अब मैं आपको देख रही हूँ कि आप और जादा वेट नहीं कर सकते और जादा आप शायद ये कहोगे खुद से कि अब मेरे से सहा नहीं जाता तो अब मुझे एक्षन लेना ही बढ़ेगा और आप एक्षन लोगे तो जो इस्टक सिचुवेशन है आपकी जिसमें आप इस्टक हो वो खत्म हो जाएगी पूरी तरीके से और हो सकता है कि ये करते हुए आपको तकलीफ हो आप पेन में रहें लेकिन वो पेन आप बरदाश्त कर लोगे बट ये जो अटकन सा है आपका अटकना जो है जिसकी वज़े से आप ग्रो नहीं कर पा रहे इसको आप पूरी तरीके से एंड करोगे ये जो सिचुवेशन है जिसकी वज़े से कुछ भी नहीं हो रहा ना आपकी पॉरसनल लाइफ में न प्रोफेश्नल लाइफ में इसको आप एंड करोगे और ऐसा भी हो सकता है कि जिससे आप connected हैं जिसकी वज़े से ये situation बनी हैं उससे connection तोड़ने में कई बार ऐसा भी हो कि आपको कुछ signs मिलें जो आपको ये feel करवाएं कि नहीं आपने give up नहीं करना है आपने रुप कर रहना है ठीक है ऐसा हो सकता है कि सामने वाले के मैं energy feel कर पा powerful है और sometimes manipulative भी है तो ऐसी इस्तिती में उसका manifestation कुछ ऐसे काम करेगा कि आपको signs मिलेंगे के नहीं आपको वेट करना चाहिए wait for it wait for it but this time आप वेट नहीं करोगे हो सकता है आपके साथ हमेशा ऐसा होता हो अगर पहले भी कभी आपने end करने का सोचा हो तो आपको signs मिलते हो कि नहीं अभी वेट करना चाहिए तो फिर आप वेट करते हो कि ठीक है वेट कर लेते हैं क्या है अभी इतना वेट किया तो थोड़ा और सही तो ऐसा फिर से होगा वापस से लेकिन इस बारी आप रुखोगे नहीं यह मैं आपको करते हुए देख रही हूं और आप सच में बहुत इम्मती है वरना तो ऐसे करपाना बड़ा मुश्किल है देख लेते हूं और क्या है यहां पर इस दौरान और क्या आपको यूनिवर्स मदर यूनिवर्स आपको बताना चाहती है और यहां से वी देख लेते हैं अब से मैं आपको बड़ा आपको ओकी दो कार्ट सेंगे तो मैं दोनों ही लेड़ूंगे आपके लिए यह बोला जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से कि सबसे पहले तो आप चिंता करना बिल्कुल छोड़ दो ठीक है जानने की कोशिश करो कि वो क्या चीज है जो आपको इतना चिंतित कर देती है कौन सी ऐसी थौट है और ये भी समझने की कोशिश करो कि इस थौट की वज़े से आपकी एनरजी कितनी जारी है कितना वेस्ट कर रहे है अपनी एनरजी को वो एनरजी जो आप अपने गोल को पूरा करने के लिए लगा सकते हो उसमें कामा सकती है उस एनरजी को कहीं ना कहीं आप चिंता करके बरबाद कर रहे हो तो आप खुद समझ लो कि आपके लिए अच्छा क्या है और बुरा क्या है बहुत ज़ादा चिंता करना अपने energy को यूही waste कर देना ये कहां की समझदारी है नहीं है ना तो चिंता करना बंद कर दो आपको ये बोला जा रहा है वो जो thought है जिसके जिससे आपको चिंता होती है तकलीफ होती है परेशानी होती है उस thought को ही खत्म करो अभी के लिए और अपने goal पर focus करो हो सके तो meditation करो जिससे के आप अपने soul को अपने body को अपने mind को अपने heart को बिल्कुल central energy पर लेकर आ सको ठीक है सब कुछ एक होना चाहिए जब दिमाग कुछ और सोचता है दिल कुछ और कहने को करता है सोल आपकी किसी और तरफ अपना force लगा रही है जब ऐसा होता है न तब कोई भी decision आपका सही नहीं होता है और जब सब कुछ एक साथ हो सभी के energy एक साथ मिल जाए उस वक्त जो आप निर्णय लेते होना वो कभी गलत नहीं हो सकता तो आपको वही करना है और यह कैसे होगा यह meditation से होगा तो आपको बोला जा रहा है कि आप meditation करो समाधी के अवस्था में जाकर यानि कि सब कुछ फूल कर सिर्फ आपको meditation करना है और खुद के soul पर focus करना है जानना है कि वो कौन सी thought है जिसकी वज़े से आप इतने सालों तक स्टक रहे जिसकी वज़े से आपकी growth नहीं हो पाई उस thought को हटाना है और अगर कोई भी ऐसी इस्तिती है परिस्तिती है कोई भी ऐसा इंसान है जो आपको grow नहीं करने दे रहा है जिसने आपको स्टक करके रखा है जो आपके goals को पूरा नहीं होने तो बेहतर होगा कि उससे डीटैच हो जाएंग, ठीक है डीटैच्मेंट का मतलब ये नहीं है कि आप उसको छोड़ दें आप उससे बाती ही ना करें आपको इस्टक फिल करवा रहे हैं या जिन्होंने आपको इस टक रखा है, वो आपके family members हो, आपका कोई अच्छा दोस्त हो, है ना, तो ऐसी इस्तिती में आप उनको छोड़ दो, या पूरी तरीकी से connection तोड़ दो, ऐसा नहीं हो सकता, तो आपको क्या करना है, आपको उनकी वो बाते सुननी हैं, जिनसे कि आपके goals आपके लिए बहुत important है, वो आपको आगे तक लेकर जाएंगे, और अगर कोई भी energy आपको, आपके goals की तरफ नहीं बढ़ने दे रही है, तो आप समझ जाए कि उनका उत्देश क्या है, और ऐसा भी हो जाता है, कि जो आपको रोक कर रखते हैं, जो आपको इस टक feel करवाते हैं, जो आपको manipulate करते हैं, जरूरी नहीं है, कि वो intentionally ऐसा कर रहे हैं आपके साथ, जैसे कि मैंने एक post भी share करी थी, कि जो negativity की तरफ जाते हैं ना लोग, वो खुद भी negative होते हैं, और दूसरों को भी negative कर देते हैं, तो हमेशा उनको पता नहीं होता है, कि वो ये कर हैं, वो खुद के साथ गलत कर रहे हैं, और दूसरों के भी साथ में गलत कर रहे हैं, बट वो कर रहे होते हैं, ठीक है, कि वो negativity की तरफ चले गए हैं, परिस्तितियों के चलते, लगातार असफल हो रहे हैं, या फिर कुछ अच्छा experience उनका नहीं रहा, तो वो negativity की तरफ चल उसे, उनको खुद पता नहीं होगा कि वो इस तरीकी से कर रहे हैं, बट वो कर रहे हैं, तो आपको ये identify करना है कि क्या कुछ ऐसा है, क्या वो आपको stuck feel कर रहे हैं, या फिर आपको stuck करके रखा है, या फिर ये आपके ही thoughts हैं, क्या पता को कुछ भी ना कर रहे हैं, आपने अपने ही दिमाग से को सोच रखा और आप स्ठक हो, ठीक है, अगर ऐसा है, तो इस बंधन को तोड़ो, ओके, detachment के energy में जाओ, और अपने goals को पूरा करो, अगैन मैं कहूंगी, कि आपको किसी को छोड़ने के लिए नहीं बोला जा रहा है, लेकिन आपको detach होना है, आपको यह वो समय है, जब आपको अपने goals पर ध्यान देना है, ना कि उन चीजों पर जो कि आपकी growth में वाधा बनती है, ठीक है, यह है आपके लिए guidance, तो I hope कि आपको यह reading पसंद आई हो, और मैंने अच्छे से explain किया हो, अगर आपसे यह reading resonate होई है, अगर आपको पसंद आई है, तो इसको ज़रूर लाइक करें, comment section में मुझे बताएं भी, channel को share and subscribe ज़रूर करें, thank you so much for watching the video, take you love you all, bye bye, hello guys, तो जिन्होंने यह वाला card select किया है, angel of love, तो चली देख लेते हैं, कि क्या उनकी लाइक में कोई टॉर मुमेंट आने वाला है, अगर है, तो उससे कैसे दूल करन है, कैसे उसे face करना है, और अगर ऐसा कोई टॉर मुमेंट नहीं है, तो क्या कुछ होने की आगे संभाबना है, let's see, okay, case of pentacles झाल ओके और यहां पर है जिस्टिस तो एक मेजर काना मैं यहां से भी लूँगी और उसके बार मैं आपको explain करूँगी कि क्या कुछ है मैं एक ही लेने वाली थी वेकिन यह सारे ही आ गये हैं तो इस ओके तो यहां पर है lovers यहां पर है star and यहां पर है empress okay just a minute guys all right guys यह रहे आपके cards और यह तो actually blessing है आपके लिए ठीक है यह टॉर मोमेंट नहीं कहूंगी मैं यह blessing है बहुत आपने वेट किया है इस मौके का वो मौका आपको विनने वाला है एक नई शिरुवात है यहां पर एक नई शिरुवात है एक अच्छे relationship की नई शिरुवात है एक अच्छे करियर की और यह जो आगे होने वाला है यह पहले भी था ओके यह सब कुछ पहले भी था हो सकता है कि आप पहले बहुत अच्छे थे बहुत इस्टेबल थे तो वह stability आ रही है वापस और ऐसा हो सकता है कि आप किसी connection में थे जो की बहुत ही खुबसूरत था जिसे explain कर पाना बड़ा मुश्किल होगा आपके लिए यह soul to soul connection रहा होगा आपका sorry guys बहुत आवाज आरी होगी notification की just a minute हाँ जी guys तुम्हें कह रही थी कि कोई तो एक ऐसा connection था जिसको explain कर पाना ही बड़ा मुश्किल होगा जिसको लेकर कई सारे लोग कई बाते करते होंगे क्या रे यह जो आपका partner है यह सच्छा नहीं है आपको प्यार नहीं करता या यह वो किकि देखने में वो connection ऐसा लगता होगा कि इसका कोई future नहीं है और जो partner है आपका वो कही ना कहीं आपको manipulate कर रहा है आपके लिए सच्छा नहीं है और बाते बना रहा है सिर्फ इसलिए कि time pass किया जा सके लेकिन अंदर ही अंदर आपको बता होगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है और इस connection की सच्छा ही कुछ और ही इस connection में बहुत कुछ आपने face किया बहुत struggle रहा और अगर में आपके professional life की बात करूँ तो कोई project आपका ऐसा हो सकता है जिसके लिए आपने बहुत महनत करी बहुत struggle किया लेकिन जैसे कि वो project आपके पास नहीं रहा वैसे ही हो सकता है connection आपके पास नहीं रहा हो जिससे जो resonate करें वो वैसा ही ले सकता है क्योंकि यहां पर emotions भी मैं feel कर पारी हूं और यहां पर अगर मैं practical level पर देखूं तो वो energy भी मुझे महसूस हो रही है तो ऐसा हो सकता है कि दोनों ही चीजें आपके पास थी और दोनों ही आपके पास से चली गई और कुछ लोगों के लिए ऐसा हो ही रहा तो यहां पर मैं देख पारी हूं कि वो सब कुछ जो आपके पास कभी था और चला गया सब कुछ वापस आ रहा है और सुनने में बड़ा अजीब लग रहा होगा क्योंकि शायर इसको बहुत लंबा अर्सा इसको बीच चुका है यह जो हुआ है आप दोनों के अधर भी कर दिया हो कि आप नहीं लगता कि कुछ होने वाला है बट वो आपको मिलने वाला है यही मैं सभी को कहती हूं कि जब आप सरेंडर करते हो ना मैनिफेस्टरिशन तभी बड़ी खुबसूरती से काम करता है और आपको मिरे कल्स देखने को मिल जाते हैं शायद मैंने आपको बताया हो मेरे नोज रिंग का इंसिडेंट पता नहीं मैंने बताया किसी वीडियो में या पर नहीं गाइस दस महीने पहले मेरा नोज रिंग वो भी था जब दिवाली आती है और आपको पता है कि घर की कैसी सफाई और दुलाई होती है उसके बावजूत वो रिंग मुझे नोज रिंग मुझे मिल गई सोचो तो मैनिफेस्टेशन इस तरीके से काम करता है मैंने बस मैनिफेस्ट किया था कि वो मेरी फेवरेट थी म मुझे मिल जाए और उसके बाद मैंने सरेंडर कर दिया मैंने फिर नहीं सोचा कि वो कहां होगी कहां मिलेगी मिलेगी या नहीं मिलेगी लेकिन वो मिल गई तो यहां पर भी कुछ वैसा ही है कुछ था जो बहुत ही सुन्दर था जिसको आपने खो दिया जिसको लेकर आप आपको ऐसे लगता होगा बट वही आपसे चींड लिया गया लेकिन अब वापस से वह आपको मिलने वाला है यह जो separation था या फिर यह जो आपकी विश्पूरी नहीं हुई थी यह सिर्फ इसलिये था क्योंकि आपको special journey पर लाया जाए आपको यह बताया जाए कि आप इस दुनिया में क्यों आएगो कि काफे सारे लोगों के लिए मुझे आपर energy आ रही है कि आप लोग स्टार सीट हो सकते हो सिर्फ इसलिये नहीं क्योंकि दे स्टार का कार्ट है यहाँ पर नहीं कि जो चीजें के साथ वही है वह यह बताती है कि आप divorced सीट हो आपका फर्ज है लोगों को Method के साथ और वह शायद आप पूरी तडारीके से सीख कुके 서 समच चुके हो तो अब आपको justice मिलने वाला है आप जो चाहते थे वो आपको मिलने वाला है कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप जिसको पीछे छोड़ाए थे वो आपको वापस से मिलने वाला है और ऐसा भी हो सकता है कि आप थोड़े से confused हो जाओ चाह बगारी रहना है और फिर अचानक से वह चीज आ जाये तो आप समझ नहीं पाते हैं कि अपको खूश होना है और кому दुखी होना है वियोट सा लगता है कि क्या है यह जो मुझे फील हो रहा है है यह क्या है तो हो सकता है वैसा भी हो तेंक यूज जिन्हों ने पाइल नमबर टू चूस किया यह जिनकी एनरजी है चूस किया है नहीं आप लोगों की एनरजी है यह यह क्यों कि जब आप लोगों की डीडिंग इतनी सुंदर आती है न तो आपसे कहीं ज्यादा खुश ही मुझे होती है कि हमारे साथ क्या होता है न हम reading करते हैं और आपको पताइए हर किसी की तो positive reading नहीं आ सकती person readings में भी तो जब हम कुछ बताते हैं जो सामने वाला नहीं सुनना चाहता है उसको तकलीफ होती है तो उनको बोलने से पहले हमें तकलीफ होती है कि हम उनको बोल रहे हैं कि आपका य बनाते हैं, बस यही है कि आप लोगों की रीडिंग अच्छी आती है, तो आप लोगों से ज़्यादा सुकून हमें आता है, चैन से हम सो पाते हैं कि ओके, हमने किसी को कुछ अच्छा बताया, सच बोलने वाली बात होती है, अब सच जैसा भी हो, जितना भी कड़वा हो, बो करें, ये भी एक चैलेंज ही होगा, वापस से उसी एनरजी में खुद को ढाल पाना, मतलब किसी को बहुत प्यार किया, फिर वो नहीं मिला, और उसके बाद उस एनरजी से बाहर खुद को निकालना, उस दर्द से बाहर खीच कर निकालना, क्योंकि बड़े आराम से आप न को कर रहा होता है, मैंने वही बोला था, उस दिन जब में रीडिंग कर रही थी, मैंने इंट्रो में बोला था, जब 300 के कमप्लीट हूए था, मैंने कहा था कि मैं आप लोगों को गाइड करती हím, आप लोगों को बताती हूं कि आपको हीलिंग करनी है, लेकिन आप खुद क कितना दर्द आपको हुह रहा है, आप खिल करते हो, आप भोल नहीं सकते, और साथी साथ दुनिया ऐसी है कि अगर आप खुड़ कर भी हो कि मुझे ये दरद है, तो आपको पता नहीं होता कि सामने वाला क्या से रियक्ट करेगा, क्या पता हसे आप पर क्या पता वो यही चाहता हो तो और दभा कर अंदर रखते हैं वो feeling के हम नहीं बताएंगे तो बड़ा मुश्किल होता है घुटा नोती है जानती हूं मैं वह सब कुछ जानती हूं और इसलिए तो मुझे इतनी चंता होती है मैं जब remedies बताती हूं कुछ भी करने के लिए कहती हूं मुझे पता है कि आसान नहीं है तो यह भी एक चैलेंज ही है आपके लिए कोई प्रपोजल आपके पास वापस आता है अगर आपके करियर से जुड़ा हुआ कुछ है हो सकता है किसी के साथ में आप business करना चाहते हो उसने पहले आपको ना बोल द कर रहा है कि थोड़ा टाइम आप लें और इसके लिए सोचे समझें और इससे डरें नहीं इस चैलेंज को भी लेना है क्योंकि आप स्टार सीड हो यह चैलेंज आपके सामने आते ही रहेंगे किसी ना किसी रूप में ओके तो जहां तक मैं देख पारी हूं आप तयार हो अ कि क्या करना है क्या नहीं ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में जो ब्लेसिंग्स आई है उनको आप टेस्ट समझ लो कि हो सकता ही यह धोका है और यूनिवर्स मेरा टेस्ट ले रही है तो मुझे इसको एकसेप्ट नहीं करना है जाने देना है तो वो अपॉचुनिटी चली करने के लाबा तो आपको देखना है अपनी इंटुशन से आप जानने की गोशिश करना हो सकता है एक से ज्यादा प्रपोजल्स आ जाएं है ना तो देखना है कि कौन सा सच्छा है कौन सा जूटा आराम से टाइम लेना उसके बाद ही कोई फैसला करना है आपने तो यह थी आपकी रीडिंग आपको यह पसंद आई हो आई हो तो प्लीज इसको लाइक करना रेजनेट करी हो तो मुझे बताना बिल्कुल नहीं भूलना है आपने चैनल को शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले थाइंक्यू सो मच पोचिंग दे वीडियो टेक लावियो बाब बा जो आने वाला है क्या आप रिसीज़ करने वाले हों क्यून ओफ कप्स ओओ उनिवर्स इतने सारे कार्ट नहीं दिया करो चुप चुप रहने वाले लोग हैं जिन्होंने ये वाला कार्ट स्लेक्ट किया है तिंकिंग मैं अंदर ही अंदर खिचडी पकती रहती है बोलना नहीं है कुछ कहना नहीं है कुछ शेर नहीं करना है मुझे देखने ही बढ़ेंगे ये कार्ट ओके एस ओफ सोर्ट यहां पर है सिक्स ओफ टैंटिकल्स यह मुझे पहले भी दिखा था रही थी जब मैं शकल करने जा रही थी उस वक्त वे रहीं वानत विए प्सूर्ट यॉज वॉड नहीं पहीं व्ग वैज व्ग वानत वग व्ग वानत प्सूर्ट यॉड व्ग व्गें व्ग व्ग है Magician राशियां आपकी बताऊ मैं मुझे लगता है Air Sign हो आप Fire Sign भी हो सकते हो या तो Air Sign के साथ में डील कर रहे हो या Births चार्ट में Air होगा कुम राशी तुला राशी ये लग रही है मुझे आप रहों की कौन लेखते हैं Paraphant Bottom of that एक क्या है? Moon इसको में आ रख देती हूँ Just a minute guys Okay अब क्यूंकि ये जर्नल रीडिंग है guys त्यान रखिएगा सभी के लिए message नहीं हो सकता है लेकिन कुछ लोग के लिए है भई मैं बता इसलिए रही हूँ क्यूंकि ये बहुत important है किसी के लिए ठीक है? लेकिन अगर आप लोग merit है और ये रीडिंग देख रहे हैं हो सकता है आपके पार्टनर की तरफ से आपको धोका दिया जा रहा है और आपको नहीं पता है अगेन ये सभी के लिए message नहीं है और मैं ऐसे messages देती भी नहीं हूँ क्योंकि कई लोग क्या करते हैं कि general reading को personal reading की तरह लेते हैं और अपने partner से जाकर fight करने लग जाते हैं तुम cheat कर रहे हैं चीट कर रहे हैं और हो सकता है तो उसको intuition आती होगी अल्राइट अगर आपका दिल ये कहता है कि आपका partner आपको चीट नहीं कर सकता है अगर आपकी intuition ये कहती है कि आपका partner आपको चीट नहीं कर सकता है तो ये message उनके लिए नहीं है क्योंकि यहां पर जो मैं energy feel कर रही हूं वो यह कि कहीं ना कहीं इस connection में कोई तो कमी है जैसे कि एक partner शायद दूसरे का waiting करता रहता है एक है जो बहुत या तो busy रहता है या फिर बोलता है कि वो meetings की वज़े से busy है वो अपने काम की वज़े से busy है उसको time नहीं मिलता शायद आपकी anniversary भी भूल जाया करता हूँ आपका partner आपका birthday भी भूल जाता हो आप wait करते रह जाते हो पता नहीं ऐसी energy आ रही है तो अगर ऐसा कुछ है तो आपको कहीं न कहीं उसका अंदाजा होगा अगर आपका partner flirty type है तो आपको पता होगा ठीक है उन्हीं लोगों के लिए है आप सभी लोगों से request करूँगी कि जाकर अपने अपने partner से मत बोलने लगना कि you are a cheater तो मुझे cheat कर रहे हो क्योंकि यह आप पर बहुत भारी पर सकता है यह general reading है इसको personal की तरह ना ले अगर किसी तरीके का doubt है तो आप personal readings कर वा ले और मैं यह इसलिए नहीं कह रही कि आप मुझे से reading कर वा ले क्योंकि अभी मेरे पास appointment नहीं है आज के बाद आज ही होगी reading उसके बाद आई में मैं dates दूँगी उसके बाद मैं नहीं देने वाली आप किसी से भी करवा सकते हैं जिन पर आपको भरोसा हो लेकिन personal readings लेने के बाद ही कोई फैसला आपने करना है general reading की आधार पर नहीं करना है लेकिन ये message बार-बार आ रहा था इसलिए ये जरूरी था बताना जिनको उनकी intuition कहती है कि ऐसा कुछ है सिर्फ उनके लिए मैं बोल रही हूँ कि हाँ possibilities हैं क्योंकि यहाँ पर almost five cards हैं जो कि ये बता रहे हैं कि ऐसा होने की संभाबना है दूसरा जो लोग married नहीं है उनके लिए मैं कहना चाहूंगी कि अगर आपका किसी पर crush है जो relationship में है उनकी भी बात नहीं करें अगर आपका किसी पर crush है तो पहले आप उनके बारे में जान ले समझ ले कि I mean उनकी लाइफ में कोई और तो नहीं है और यहां पर cheating के energy में नहीं कहूंगी यहां पर सिर्फ यह कहूंगी कि शायद आप misunderstood हो तो हो सकता है जब आप यह पता करो तो यह बात सच निकले कि उसकी लाइफ में कोई और है और यह बेशक आपके लिए टावर मुमेंट होगा और ऐसा भी हो सकता है कि आप अगर पता नहीं भी करते हो पता नहीं लगवाते हो तो आपके सामने यह clarity आजाएदी divine की तरफ से तो यह एक और मुमेंट होगा आपके लिए और अगर आप किसी के साथ में connection में हो और उसके साथ में अभी आपका separation चल रहा है और आप उसका वेट कर रहे हो तो हो सकता है कि उसकी तरफ से कोई ऐसी news आपको सुनने को मिले जो कि आपको अच्छी ना लगे ठीक है यह बिलकुल अपोजिट आ रही है एनरजी पाइल 2 के पाइल 2 में जो एनरजी थी वो बहुत ही पॉजिटिव थी रिगंस्लेशन के एनरजी थी रियूनियन के एनरजी थी और यहाँ पर separation के एनरजी दिखाई दे रही है बट यह जो separation है यह आपके अच्छे लिए है क्यो मचदारी से काम लें जनरल रीडिंग है तो अपने पार्टनर पर आपको शक नहीं करना है मुझे नहीं पता कि यह message किसके लिए है कुछ लोगों के लिए होगा जिनके लिए है उनको कुछ तो clarity होगी कुछ तो पता होगा अपने पार्टनर के बारे में कि वो कैसा है ठीक ह और फिर से कहूंगी कि किसी तरीके के misunderstanding भी हो सकती है जिसके चलते आप दोनों की fight हो आपके और आपके पार्टनर की और अगर आपकी life में कोई भी नहीं है आप single है तो आपकी fight हो सकती आपके family members से और हो सकता है कि उनकी तरफ से आपको कुछ इस तरीके की बाते सुनने को म force करने शादी करने के लिए और आप वो नहीं करना चाहते हैं आपके कुछ goals है जिनको आप पूरा करना चाहते हो उसके बादी शादी के बारे में सोचना चाहते हो और इसके चलते fight हो जाए या फिर ऐसा हो सकता है कि आपका रिष्टा पका कर दिया गया हो और आपको बताय भी नहीं गया और जब यह बात आपके सामने खुले तो आपको तकलीफ हो तो यह टॉर मुमेंस हैं आपके लिए ठीक है आपको अलर्ट रहना है फिर से मैं कहूंगी एक बार फिर से कि जो मैंने बताया है उन लोगों के लिए जो मेरिट है जाकर अपने पार्टनर से मत ल अगर कुछ ऐसा शक लगता है तो आप वसर रीडिंग ले सकते हैं और वैसे तो मैं यही कहूंगी कि खुलकर बात करो कोई रीडिंग लोही मत अगर आपको थोड़ा सा भी शक हो रहा है तो भई पूछो किया है क्यों मेरे से बात नहीं करते हो क्यों इतना लेट नाइट घर आते हो क्या दिक्कत है ओके डिसकल्स करो सामने से किसी रीडिंग के लिए भी जाने की ज़रूरत नहीं है सामने से बात करो वेटर है अगर आप अपने पार्टनर से सामने से बात भी नहीं कर सकते तो क्या फाइदा है इस कनेक्शन में आने का है ना बस यही मैं समझदारी से काम लोग क्योंकि रिष्टे भई बड़ी जल्दी बनते हैं और बड़ी जल्दी तूट भी जाते हैं मैंने देखा है देखते हैं यहाँ पर क्या है आपके लिए मैसेज यूनिवर्स की तरफ से दो आगे हैं तो चलो दोनों ही देख लेते हैं तो अगर आप अपने पॉवर को वापस अपने अंदर लेकर आ जाते हों क्योंकि कहीं ना कहीं आप कोईनों वांस के अनरजी में थे आप इस कनेक्शन में आने से पहले आप कोईनों वांस के अनरजी में थे queen of wands के energy क्या है बहुत ही powerful queen बहुत ही attractive, बहुत ही intelligent talented, जिसको पता है कि उसको क्या चाहिए जिसको पता है कि उसको खुद को priority देनी है जिसकी तरफ लोग आकरशित होते है तो उस energy से आपने shift करके queen of cups के energy में जगल ले ली और ये जो energy है queen of cups की ये queen of cups के energy बुरी नहीं है ये बहुत ही प्यारी energy है लेकिन queen of cups के साथ में क्या होता है कि जब वो किसी को प्यार करती है न तो तूट कर करती है विश्वास करती है तो तूट कर करती है और इतनी भोली होती है कि उसको ये पता नहीं रहता कि सामने वाला क्यासा है कहीं ऐसा तो नहीं कि वो उसको बेवकूफी बनाए जा रहा है है ना अगर queen of cups को king of cups मिले तो यह combination बहुत सुन्दर है दोनों एक दूसरे को इतना प्यार करते हैं कि मर मिटने वाले energy में आते हैं लेकिन queen of cups अगर king of wands के energy में आती है तो उसके लिए यह जो combo है बहतर नहीं रहता क्योंकि जो king of wands है वो काफी ज़्यादा practical होता है logical होता है और उन चीजों की तरफ आकरशित होता है जो उसको fascinating लगे अगर कोई बहुत talented है smart है वो बंदा या बंदी उसको पसंद आएंगे जो बहुती loving energy में है kind है वो हाँ वो जानता है कि उसकी importance क्या है लेकिन वो attraction नहीं रहेगा क्योंकि वो ऐसा ही होता है वो जो king of wands है वो queen of wands के साथ में ठीक बैठता है क्योंकि दोनों एक जैसे ही है ठीक है तो बस वही है तो इस energy से आपने shift करके उस energy में जगली और शायद जिनके साथ में आप deal कर रहे हो वो king of wands के energy में है और इसलिए यह जो combo है यह सही नहीं है यहाँ पर पूरी तरीकी से आ आप इस energy में वापस नहीं आ सकते हैं तो फिर सामने से बात कर लो ठीक है अगर आप इस energy में वापस आते हो तो miracles होंगे आपकी life में वापस से जो चीजें आपने lost कर दी हैं जो जो चीजें आपको नहीं मिल रही हैं वो मिलने लग जाएंगी जो secrets है वो खल कर सामने आ आपको पता है कि मैं वही बोलूंगी जो कार्ट में आता है जो angels मुझे बोलने के लिए कहते हैं सच है कड़वा होता है लेकिन मैं जूट नहीं बोल सकती और अगर आकसी यह रेजनेट नहीं करता है तो आप पाइल तू या वन स्लेक्ट कर सकते हैं तो आप आपको पसंद आई हो आई हो तो प्लीज इसको लाइक करें रेजनेट करी हो तो मुझे बताना बिल्कुल भी न भूलें चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक यू सो मच पोचिंग वीडियो ठेक के लब योल बग बाई लब यू